Hello student, welcome back to my channel Samrat academy. Student, मेरा नाम आकाश। मेरे प्यारे विद्यार्थी, जितने बच्चे 2023 Board Exam देने वाले हो उनके लिए वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आप लोगों को जीव विज्ञान के चित्र वाले प्रश्न बताने वाला हूं, जो कि फिगर वाले प्रश्न आते हैं। जैसे मानव हृदय का आ गया, मानव उत्सर्जन तंत्र पूछता है, ठीक है, और आप लोगों का वृक्क का पूछता है कि वृक्क का बताइए, नेफ्रॉन का चित्र बताइए, ठीक है, सचित आवरण की मादा जनन तंत्र, नर जन नर जनन तंत्र, ये जितने प्रश्न हैं आज की वीडियो में सब देखने को मिलेगा। और वो भी इतना सरल शब्दों में कि आपकी किताब, गाइड, कहीं पे पूरे यूट्यूब पे उतना सरल शब्दों में नहीं बताया जाएगा जितना आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। और यह प्रश्न तो हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आने वाले हैं, तो कोई रोक नहीं सकता है। पंचानवे परसेंट टारगेट है। इस बार मेरा ही चैनल आप लोगों को Samrat Academy ऐसा चैनल है जो आप लोगों को ये पूरा कराएगा। तो वीडियो को लाइक तो करना है, क्योंकि मैं जबरदस्ती लाइक लूंगा इसमें, क्योंकि हमने बहुत मेहनत किया इसमें, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं जीव विज्ञान के चित्र वाला। देखिए पहला प्रश्न यह है कि मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। देखिए प्रश्न ऐसे पूछता, बहुत इंपॉर्टेंट है यह प्रश्न, हर साल एग्जाम में आता है कि मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। उत्सर्जन तंत्र मतलब जो हमारे शरीर में खराब पदार्थ होते हैं, जो हमारे शरीर के लिए लाभदायक नहीं होते हैं, उनको बाहर निकालता है वो वो उत्सर्जन तंत्र होता है। जो हमारे शरीर से खराब पदार्थ जैसे यूरिया यूरिया हुआ, ठीक है, यूरिक अम्ल हुआ, ये सारे जो खराब पदार्थ हैं उसको हमारे शरीर से बाहर निकालता है, उसको उत्सर्जन तंत्र बोलते हैं। तो पहले फिगर पहले बनाओ। देखो यह फिगर कितना हमने अच्छे से बनाया है। फिगर में नीचे तक दिखा देता हूँ आप लोगों को, ऐसे यही फिगर आप लोगों को बनाना है, ठीक है। चलिए फिगर में थोड़ा डिस्कस कर दूं तो ये जो आप लोगों को डंडी के आकार की दिखाई दे रही है नलिका, इसे बोलते हैं महाशिरा और इसे बोलते हैं महाधमनी बोलते हैं। और ये आपको जो दिखाई दे रहा है इस आकृति को, इसको वृक्क बोलते हैं। वृक्क मतलब किडनी बोलते हैं। तो ये किडनी, इधर भी किडनी, मतलब दो जोड़ी पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे जो ये भाग दिखाई दे इसको हाइलम बोलते हैं, ठीक है। और ये जो आप नली देख रहे हो यह मूत्रवाहिनिया नली है, ये भी आपका मूत्रवाहिनी है, वही नली है। यहाँ पे जो निकलता है, यहाँ पे समाप्त हो रहा है, मूत्राशय होता है और ये मूत्र मार्ग होता है, ठीक है। तो पहले ये चित्र देखिए कितना आसान शब्द में, मतलब कितना आसान फिगर बनाया हूँ, कोई भी लड़का बना सकता है इस फिगर को, ठीक है। आप पूरे अंक लेकर आओगे। आपकी किताब में तो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट दिया है, तो उस तरह आप लोगों को नहीं बनाना है, जो बता रहा हूँ बस वैसे फॉलो करो। तो क्लियर हो गया ना, चित्र हो गया। इसके बाद हम लोग इसका सबसे पहले देखेंगे, डालेंगे वृक्क, कि वृक्क का कार्य क्या होता है, किडनी जिसे, ठीक है। देखो वृक्क में डाल के हेडिंग लिखेंगे कि यह एक जोड़ा सेम के बीज की आकृति का होता है। जैसे सेम का एक बीज होता है, पौधा होता है, तो सेम का जो बीज होता है सेम उसी आकृति का यह वृक्क होता है। ये देख पा रहे हो ना, तो वही लिखा है कि यह एक जोड़ा मतलब जोड़, एक जोड़ा मतलब दो पाया जाता है। जैसे एक वृक्क यहाँ, एक वृक्क यहाँ भी पाया गया, इसलिए इसको एक जोड़ा लिखा गया है, क्योंकि एक जोड़ा में दो होता है, ठीक है। तो यह एक, एक जोड़ा सेम के बीज की आकृति का होता है और यह गाढ़ा भूरे रंग का होता है, मतलब किस कलर का होता है, भूरे रंग का होता है। और इसमें दस लाख नेफ्रॉन उपस्थित होते हैं, दस लाख नेफ्रॉन उपस्थित होते हैं, समझ लीजिए, जो रक्त से यूरिया को अलग करता है, ठीक है। नेफ्रॉन का काम क्या होता है कि ब्लड से क्या करता है, यूरिया, यूरिया मतलब ये अपशिष्ट पदार्थ है, ठीक है, उसको रक्त से क्या करता है, अलग करता है, कौन, नेफ्रॉन। इसकी लंबाई जो होती है वृक्क की दस से लेकर बारह सेंटीमीटर चौड़ाई जो होती है इसकी पाँच से लेकर सात सेंटीमीटर होती है। मोटाई की अगर हम बात कर लें तो मोटाई इसकी होती है दो से तीन सेंटीमीटर तक। एवं इसका भार की अगर हम बात करें तो डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर ग्राम तक होता है इसका भार। तो पहली हेडिंग हमने वृक्क लिखा, ठीक है, वृक्क समझ में आ गया ना। अब दूसरी हेडिंग हम लोग डालेंगे मूत्रवाहिनी, ठीक है। और जैसा ये जो आकृति देख रहे हो ये मूत्रवाहिनियां हैं। और ये हेडिंग डालेंगे या लिखेंगे इसमें कि यह एक जोड़ा पतला लंबा नली जैसा संरचना होती है जो वृक्क तथा मूत्राशय के बीच पाया जाता है। देखिए मूत्र तथा मूत्राशय के बीच पाया जाता है। देखिए ये वृक्क है और ये आपका मूत्राशय, इसके बीच, ठीक है, मूत्राशय, इसके बीच यह नली पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं मूत्रवाहिनियां। वृक्क हुआ या और ये आपका क्या है मूत्राशय, इसके बीच पाया जाता है मूत्रवाहिनियां। वही चीज लिखा है कि ये एक जोड़ा पतला लंबा नली जैसा संरचना होती है जो वृक्क तथा मूत्राशय के बीच पाया जाता है और इसके द्वारा मूत्र के मूत्राशय तक पहुंचाया जाता है। बस ये आप लोगों को मूत्रवाहिनी में। फिर अगला हेडिंग डालेंगे मूत्राशय, ठीक है। मूत्राशय मतलब मैं दिखा दूं आप लोगों को फिगर में ये चीज, ये जो आपको समाप्त जहाँ हो रहा है मूत्राशय, मूत्राशय से यहाँ पे मूत्रमार्ग द्वारा टॉयलेट बाहर आ जाता है। तो मूत्राशय में लिखोगे यह एक थैला जैसा संरचना होता है जहाँ कुछ समय तक मूत्र जो, जो उसमें मूत्र होता है अंठानवे परसेंट जल पाया जाता है, उसमें दो परसेंट यूरिया पाई जाती है और कुछ अन्य पदार्थ संचित होता है उस मूत्राशय में। बस इतना ही आप लोगों को लिख देना, एग्जाम में पूरा का पूरा नंबर देगा, एक नंबर नहीं काटेगा। इसके बाद लास्ट में मूत्र मार्ग लिखोगे, इसके द्वारा मूत्र को शरीर से क्या होता है बाहर निकाला दिया जाता है, मतलब बाहर निकाल दिया जाता है मूत्र मार्ग से। बस कितना सिंपल शब्द में छह नंबर के लिए प्रश्न पूछा जाएगा। बस इतनी टॉपिक लिख के चले आना और ये सुंदर सा फिगर आप बना लेना, एक नंबर आपका नहीं कटेगा। टॉपर की कॉपी ऐसे ही होती है, टॉपर ज्यादा कुछ लिखते नहीं है, बस मेन मेन पॉइंट्स लिखते हैं, पूरे नंबर मिलते हैं, ये मैं गारंटी देता हूँ। बस आप लोग इतना सरल शब्दों में याद कर लीजिएगा इसको, और ऐसे ही आप लोगों को एक्सप्लेन करके लिखना है, पूरे अंक मिलेंगे, मेरी गारंटी है। चलो पहला
चलो मेरे प्यारे बच्चों दूसरा प्रश्न देखो। ये प्रश्न तो वाकई में इंपॉर्टेंट है, तो हमेशा देगा, मतलब जो प्रश्न आज की वीडियो में बताऊंगा वो सभी पूछे जाएंगे, लिखित बता रहा हूँ। जैसे मानव हृदय का सचित्र वर्णन एवं क्रिया विधि समझाइए। तो पहले मानव हृदय का हमें चित्र बनाना पड़ेगा, जो कि हमने बहुत अच्छे तरीके से बना कर लेकर आया हूँ। देखिए ये चित्र है मानव हृदय का। अब यहाँ पे पूरा मेरा चित्र जैसे बनाया हूँ पूरा बना लीजिए, मैं डिस्कस करता हूँ यहाँ से। ये जो आप लोगों का है ये फुफ्फुस धमनी होता है, ठीक है, और ये जो भाग है ये महाधमनी होता है। पूरा हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे एक एक करके। और ये होता है अग्र महाशिरा होता है, और ये दोनों दिख रहे हैं आप फुफ्फुस शिरा होता है। ये आपका दायां अलिंदा होता है और ये आपका दाएं नीले होता है। इधर आपका बाएं अलिंद, ये वाला पोर्शन क्या होता है बाएं नीले होता है। देखिए बाएं अलिंद और बाएं नीले के बीच यहाँ पे द्विदली कपाट होता है, ठीक है, और दाएं अलिंद और दाएं नीले के बीच यहाँ पे त्रिकपाट होता है, त्रिदलीय कपाट, तीन कपाट यहाँ पे लगे होते हैं, ठीक है।
तो ये आप लोगों का मानव हृदय का पूरा का पूरा हमने फिगर बनाया, कितना सिंपल बनाया है, किताब में तो बहुत भारी दे रखा है, ठीक है। तो यही आप लोगों को फिगर यहाँ पे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो इसका, या तो वीडियो को डाउनलोड कर लो और एक एक करके जैसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ पूरा नोट कर लो, इस फिगर को बना लो आप लोग, ठीक है। फिगर आप लोग बना लिए। चलिए इसके बाद हम लोग यहाँ से लिखेंगे क्रियाविधि इसकी, ठीक है। एक एक करके हम लोग क्रियाविधि इसके पढ़ते हैं। तो पहला क्रियाविधि इसका यह है कि हृदय धमनियों के माध्यम से, एक एक वर्ड पढ़ूंगा, एक एक वर्ड समझाऊंगा, पूरा ध्यान में रखना, रटने की जरूरत नहीं, एक बार पढ़ लोगे कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, अपने एग्जाम में लिख लोगे। कह रहा कि हृदय धमनियों के माध्यम से बाएं नीले में भरे ऑक्सीजन ऑक्सीजनित रुधिर को शरीर के विभिन्न अंगों तक पंप करके पहुंचाता है। देखो जहां पे भी ऑक्सीजनित लिखा रहेगा समझ लेना कि शुद्ध रुधिर होता है, जिसमें रक्त में अगर ऑक्सीजन मिल जाता है उसको शुद्ध रुधिर बोलते हैं। तो कह रहा कि हृदय धमनियों के माध्यम से बाएं नीले में से भरे ऑक्सीजनित रुधिर को शरीर के विभिन्न अंगों तक पंप करके पहुंचाता है। अब ये कंसेप्ट क्या है पहले समझो। देखो ब्लड जो हमारा होता है, ठीक है, वो बाएं नीले में होता है, यहाँ पे शुद्ध रक्त बाएं नीले में होता है। जब ये हृदय हमारा पंप करता है तो पंप करता है ना, तो यह ब्लड यहाँ से होते हुए, ठीक है, यहाँ पे जाते हुए यहाँ से महाधमनी से, कहाँ से, महाधमनी से होते हुए पूरे शरीर में जाता है। तो ब्लड हमारा कहाँ रहता है पहले, शुद्ध ब्लड बाएं नीले में, अरे बाएं नीले में होता है, और जब पंप करता है तो ब्लड यहाँ महाधमनी से होते हुए पूरे शरीर में हमारे ब्लड पहुंच जाता है। बस ये तो पहला पॉइंट आपके दिमाग में छप गया होगा। इसके बाद देखो दूसरा पढ़ता हूँ, दूसरा समझाता हूँ। फिर इसके बाद है कि रुधिर जब अंगों के पास पहुंचता है तब भिन्न धमनियों छोटी छोटी बहुत पतली कोशिकाओं में विभाजित हो जाती हैं, जिनके माध्यम से ऑक्सीजन व अन्य पोषक तत्वों को प्रत्येक कोशिका तक पहुंचाया जाता है। अब कह रहा है कि जैसे ही महाधमनी से ब्लड हमारे अलग-अलग अंगों तक पहुंचेगा, अब वो अलग-अलग अंग जो हैं वो अलग-अलग छोटी-छोटी कोशिकाओं में बढ़ जाएंगे और वो छोटी-छोटी कोशिकाएं पूरे शरीर में बढ़ जाएंगी और उन्हीं छोटी-छोटी कोशिकाओं से ये हमारा ब्लड जो है पूरे के पूरे शरीर में पहुंचाएगा, ठीक है, ये चीज़ होता है। तो दूसरा पॉइंट भी आप लोगों को समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। और इसके बाद तीसरा पॉइंट क्या होता है, जब शरीर में पहुंच जाता है पूरा, फिर उसके बाद कोशिकाएं अपशिष्ट पदार्थों को एकत्रित कर कर पुनः जुड़ने लगती हैं, वह शिराओं का निर्माण करती हैं। अब जो पतली पतली कोशिकाएं थी जो कि शुद्ध रक्त को पूरे शरीर में पहुंचा दी, शुद्ध जो शुद्ध रक्त को शरीर में पहुंचाने के बाद जैसे शुद्ध रक्त को शरीर को दे देती हैं तो उस शरीर से अपशिष्ट पदार्थ को ले लेती हैं और पुनः लेकर फिर शिरा का निर्माण करा लेती हैं और फिर शिरा का निर्माण करके वापस आने लगती हैं। इसके बाद महाशिराएं, जो महाशिरा है, महाशिरा विऑक्सीजनित रुधिर को, विऑक्सीजनित मतलब होता है अशुद्ध रुधिर को, तो शिराएं जो निर्माण कर लेती हैं अशुद्ध रुधिर को लेकर आती हैं। अब उन अशुद्ध रुधिर को जो महाशिरा होता है वो विऑक्सीजनित रुधिर को मतलब अशुद्ध रुधिर को दाएं आलिंद में लाती है, जहां से यह शुद्ध रुधिर दाएं निलय में प्रवेश करता है। अब इसका कहने का मतलब क्या है इसको देखिए, कह रहा है
कि जब अशुद्ध रुधिर आता है तो अशुद्ध रुधिर आता है पहले कहाँ पे, देखिए महाशिरा, महाशिरा से होते हुए अशुद्ध रुधिर पर प्रवेश करेगा दाएं अलिंद में, दाएं अलिंद से यहाँ पे त्रिकपाटी लगी होती है, त्रिकपाट से होते नीचे आएगा किसमें, दाएं नीले में अशुद्ध रुधिर। अब ये अशुद्ध रुधिर क्या होता है कि यहाँ से फुफ्फुस धमनी से होते हुए फेफड़े में चले जाता है। ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर हो गया ना आप लोगों को। चलिए इसके बाद लिखेंगे चौथा पॉइंट वही कि अब दाएं नीले से विऑक्सीजनित रुधिर को फुफ्फुस धमनी, वही फुफ्फुस धमनी जो देखा है, फुफ्फुस धमनी के माध्यम से फुफ्फुस तक ले जाया जाता है, फुफ्फुस मतलब फेफड़े तक ले जाया जाता है। ठीक है, क्लियर हो गया। इसके बाद देखो छठवां क्या है कि फुफ्फुस में रुधिर में ऑक्सीजन प्रवेश करता है, फुफ्फुस में रुधिर में ऑक्सीजन प्रवेश करता है। फुफ्फुस मतलब फेफड़ा में जब हम लोग सांस लेते हैं तो फेफड़ा में ऑक्सीजन पहुंचता है, वह कार्बन डाइऑक्साइड रुधिर से निकल जाती है। अब ऑक्सीजनित रुधिर फुफ्फुस शिराओं के माध्यम से बाएं अलिंद में प्रवेश करता है और इस तरह द्वारा संचरण लगातार चलता रहता है। अब क्या रहा है, इसको नोट कर लीजिए, फिर समझिए क्या कह रहा है कि जैसे फुफ्फुस धमनी फेफड़ा तक ले जाएगा अशुद्ध रुधिर को, अशुद्ध रुधिर से क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड को ले लिया जाता है और उसमें ऑक्सीजन को छोड़ दिया जाता है। अब वो ऑक्सीजन क्या करेगा कि फुफ्फुस शिरा से होते हुए, फुफ्फुस शिरा से होते हुए प्रवेश करेगा बाएं अलिंद में, फिर बाएं अलिंद से शुद्ध रुधिर चला जाता है बाएं नीले में, और बाएं नीले से शुद्ध रुधिर फिर महाधमनी से होते हुए पूरे शरीर में पहुंचने लगता है। क्लियर हो गया ना। चलिए पूरा नोट कर लिए, एक बार फिर पुनः आप लोगों को समझा देता हूँ। देखो पहले क्या होता है कि शुद्ध रुधिर रहता है बाएं नीले में, जब पंप करता है तो शुद्ध रुधिर महाधमनी से होते हुए पूरे शरीर में जाता है, और जैसे पूरे शरीर में जाता है तो वो आगे चलकर बहुत सारे शिराओं में बढ़ जाता है, केशिकाओं में, और बहुत सारी केशिकाओं के माध्यम से पूरे अंग में शुद्ध रुधिर पहुंच जाता है। और शुद्ध शुद्ध रुधिर पहुंचने के बाद वहां से अशुद्ध रुधिर को वापस लेकर फिर शिरा का निर्माण कर लेता है, और वह शिरा आकर खुलता है अग्र महाशिरा में, और अग्र महाशिरा अशुद्ध रुधिर को लेकर आती है दाएं अलिंद में, फिर दाएं अलिंद से अशुद्ध रुधिर चलाता है दाएं नीले में, फिर दाएं नीले से होते हुए फुफ्फुस धमनी से होते हुए अशुद्ध रुधिर फेफड़ों तक पहुंच जाता है। और फेफड़ा में जब अशुद्ध रुधिर जाता है तो उसमें अशुद्ध रुधिर में कार्बन डाइऑक्साइड होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड को ले लिया जाता है और उसमें ऑक्सीजन को दे दिया जाता है। जैसे ऑक्सीजन रक्त में पहुंचेगा वो शुद्ध रुधिर बन जाएगा। फिर शुद्ध रुधिर फुफ्फुस शिरा से होते हुए बाएं अलिंद में पहुंच जाएगा, बाएं अलिंद से फिर बाएं नीले में पहुंच जाएगा। पूरी की पूरी प्रक्रिया ही समझा दिया हमने। बताइए, कभी भूलेंगे आप? कभी नहीं भूल पाएंगे। तो यह था आप लोगों का क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मानव हृदय का सचित्र वर्णन के लिए हमने एक एक स्टेप बताया है, पूरा का पूरा क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। ठीक है, चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न, ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वाकई में इंपॉर्टेंट है कि मानव में मादा जनन तंत्र का एक नामांकित चित्र बनाए। पूछता ही पूछता है मादा जनन तंत्र का नामांकित चित्र। देखो सिंपल एकदम चित्र, बिल्कुल सिंपल चित्र बना के लेके मैं छोटा कर देता हूँ। देखो कितना सिंपल चित्र बनाया है, कोई भी बना लेगा इसको। इसमें क्या है कि ये जो नलिका दिखाई दे रही है इसे बोलते हैं
फैलोपियन नलिका, जिसे हम बोलते हैं अंडवाहिनियाँ। और ये जो आपको नीले नीले कलर की दिखाई दे रही है इसे बोलते हैं अंडाशय, ठीक है। और ये जो भाग आपको दिखाई दे रहा है आगे का, इसे बोलते हैं परिगर्भाशय। और ये जो आप लोगों का डिजाइन नुमा आपको आकृति दिख रही है इसे बोलते हैं अंतःपेशी स्तर। और देखो यह आप लोगों का देखो यह जो नलिका आपको जा रही है, यही नलिका यहाँ पे मिलकर फिर यहाँ बड़ी नलिका बना लेती है, और बड़ी जो नलिका बनाती है इसी को बोलते हैं गर्भाशय, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं ग्रीवा। और ये जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये चीज़ें, इसे बोलते हैं योनि। और ये जो पोर्शन इसे बोलते हैं वल्वा या भग बोलते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो ये पूरे के पूरे आकृति में जो पोर्शन था हमने पूरे पोर्शन को दिखा दिया। और आप लोग इस वीडियो को डाउनलोड कर लो या तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ पुनः एक बार पूरा से पूरा। और ये जो भाग डिजाइन के दिखा रहे हैं प्लेसेंटा है, ठीक है। क्या है? प्लेसेंटा है। तो पूरे के पूरे आकृति को पहले आप लोग नोट करो, पहले आकृति बनाओ, क्योंकि इतना सिंपल चित्र कहीं नहीं मिलेगा आप लोगों को। चित्र बन गया। अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे हम लोग इसके बारे में, लिखेंगे कि मादा जनन अंग में निम्न संरचनाएं पाई जाती हैं। पहला तो अंडाशय पाया जाता है। अंडाशय मतलब चित्र दिखाना पड़ेगा आपको ना, ये वाला पोर्शन अंडाशय, इसके बारे में अब हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो लिखेंगे इसके बारे में कि यह एक जोड़ा अंडाकार संरचना होती है। एक जोड़ा मतलब इधर भी एक होता है, एक उधर भी होता है, दोनों दोनों ओर होता है। तो यह एक जोड़ा अंडाकार संरचना होती है जहां अंडाणु का निर्माण होता है, वहां पे क्या बनते हैं? अंडाणु। तो यह एक जोड़ा आप लोगों को अंडाकार संरचना, देखिए अंडे की जैसा आपको संरचना दिखाई दे रहा है, और इसमें क्या बनता है? अंडाणु का निर्माण होता है, इनमें अंडाणु का। बस इतना ही लिखना है आप लोगों को। इसके बाद हम दूसरा पढ़ने वाले हैं फैलोपियन नलिका, इसे हम लोग अंडवाहिनियां भी कहते हैं। तो अब दूसरी आईडी हम लोग जानेंगे फैलोपियन नलिका, और इसमें लिखेंगे हम लोग कि यह अंडाशय तथा गर्भाशय के बीच नली युक्त संरचना होती है जिसमें अंडाणु की निषेचन की क्रिया संपन्न होती है। कह रहा है कि यह अंडाशय तथा गर्भाशय के बीच, इन दोनों के बीच ये नली युक्त संरचना होती है जिसमें अंडाणु की निषेचन की क्रिया संपन्न होती है। मतलब जो फैलोपियन नलिका में मेन भूमिका है वो अंडाणु के निषेचन की क्रिया है, उसमें उसी में निषेचन होता है, ठीक है। और ये कहाँ पाई जाती है? तो देखो अंडाशय, देखो क्या बोला है अंडाशय, और क्या बोला है यहाँ पे अंडाशय और गर्भाशय के बीच। तो देखो अंडाशय और ये गर्भाशय के बीच पाया जाता है, ये गर्भाशय इसके बीच पाया जाता है, कौन सी? फैलोपियन नलिका पाई जाती है। बस इतना ही तो लिखा हूँ, क्लियर हो गया ना। चलिए अब इसका दो पॉइंट हमने लिख दिया। अब तीसरा लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे गर्भाशय, ये जो बड़ा पोर्शन दिख रहा है इसको बारे में पढ़ेंगे। लिखेंगे यहाँ पे गर्भाशय, हेडिंग डालो, लिखेंगे यह थैलीनुमा उल्टे नाशपाती के आकार का संरचना होता है जहाँ भ्रूण का विकास होता है। किसका? भ्रूण। फिर भ्रूण से आप लोगों का बच्चे का निर्माण होता है, ठीक है। तो किसका निर्माण होता है? भ्रूण का। तो बस यही पॉइंट आप लोगों को लिख देना है। इसके बाद बनता है ग्रीवा। देखो ये पोर्शन ग्रीवा, ग्रीवा हेडिंग डाल के लिखोगे कि गर्भाशय के नीचे संकरे
भाग जहां गर्भाशय तथा योनि मिलते हैं ग्रीवा कहलाता है, ठीक है। बस गर्भाशय के नीचे अगर हम बात करें तो संकरे भाग जहां गर्भाशय तथा योनि मिलते हैं उसको क्या कहते हैं, ग्रीवा कहते हैं। और लास्ट में आप लोगों का एक पॉइंट बस और लिख देना है योनि, ठीक है। इसमें लिखोगे कि यह एक संकुचनशील मांसपेशियों वाली नलीयुक्त संरचना होती है और जिसमें सीसन का प्रवेश होता है। इसमें क्या होता है, सीसन का प्रवेश होता है तथा यह छिद्र के द्वारा शरीर से बाहर निकलता है जिसे वल्वा भाग कहते हैं। वल्वा भाग मतलब ये चीज होता है, वल्वा भाग जिससे बच्चा यहाँ से बाहर निकलता है, इसको वल्वा भाग कहते हैं। तो यह जो आप लोगों का मैं क्वेश्चन आप लोगों को बता रहा हूँ मेरे प्यारे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज की वीडियो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ से सारे प्रश्न बनेंगे, बस आप लोगों को याद करना है। चलिए चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न देखो। अगला प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि विक्राणु जिसे नेफ्रॉन कहते हैं, नेफ्रॉन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। विक्राणु कहाँ पाए जाते थे? जो हम लोग ने उत्सर्जन तंत्र देखा मतलब किडनी, किडनी में विक्राणु पाए जाते थे, दस लाख विक्राणु नेफ्रॉन, ठीक है। तो वही पूछ रहा है कि अब विक्राणु का या नेफ्रॉन का संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, तो इसका हमें फिगर बनाना पड़ेगा, ठीक है, इसका भी। तो देखो ये इसका फिगर मैं छोटा कर देता हूँ, इसका फिगर अब बनाओ। तो ये देखो ये आप लोगों का फिगर है विक्राणु का। यह जो आप लोगों को नली दिखाई दे रही है इसे बोलते हैं अभिवाही धमनिका, और यह जो निकल रही है इसे बोलते हैं अपवाही धमनिका। और यहाँ पे गुच्छे जैसे जो आकृति आपको दिखाई दे रही है इसे बोलते हैं ग्लोमेरुलस। और यह जो आप लोगों को संरचना दिखाई दे रही है कप जैसी संरचना, इसे बोलते हैं वोमेन संपुट बोलते हैं, ठीक है। नीचे अगर आओगे तो यह नली जो आपको नीचे आ रही है इसे बोलते हैं कुंडलित नलिका। और यह देखो यह नीचे की तरफ आ रही है ना, मतलब घट रही है, तो घट रही है इसे बोलते हैं अवरोही चाप। फिर धीरे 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 यहाँ से अब ऊपर की तरफ जा रही है तो इसे बोलते हैं आरोही चाप, ठीक है। और ये आप लोगों का चाप कहिए या तो लूप कहिए, दोनों बातें कहिए। और यह जो वी आकृति बन रहा है जो कि अवरोही चाप और आरोही चाप के मिलने से बन रहा है, इसे बोलते हैं हेनले का चाप। जिसे हेनले का लूप भी आप इसे कह सकते हो। अब यही नलिका ऊपर जा रही है, धीरे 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 ऊपर जा रही है नलिका, इसे बोलते हैं, सारी नलिकाएं यहाँ पे मिलती हैं, इसको बोलते हैं संग्राहक नलिका। क्या बोलते हैं? संग्राहक नलिका। और देखो यह भी संग्राहक नलिका, यह भी संग्राहक नलिका, सभी नलिकाएं यहाँ पे मिल, मिलती हैं, तो इसे बोलते हैं सामान्य संग्राहक नलिका इस वाले पोर्शन को। और यहाँ से बोलते हैं मूत्रवाहिनियां है यह, ठीक है। तो ये फिगर हमने आप लोगों के एक एक वर्ड समझा दिया। पहले फिगर आप बनाओ, ठीक है। पहले कॉपी में आप लोग जो फिगर में सिंपल फिगर बना के लेके आओ, पहले इसको बनाओ, इसके बाद तब जाके यहाँ पे लिखना आप लोग, ठीक है, उत्तर में। अब यहाँ से उत्तर लिखो। उत्तर लिखेंगे कि नेफ्रॉन वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। प्रत्येक विक्राणु रुधिर को छानता है, मतलब प्रत्येक विक्राणु का काम क्या होता है, रुधिर को छानने का काम होता है तथा मूत्र का निर्माण करता है। विक्राणु के निम्नलिखित भाग होते हैं, अलग अलग भाग होते हैं बहुत सारे। पहला वोमेन संपुट, वोमेन संपुट मतलब ये चीज, ये जो पोर्शन आप देख रहे हो इसे बोलते हैं वोमेन संपुट। इसमें लिखेंगे हम लोग कि यह कप या प्लेट जैसी संरचना होती है। देखिए कप जैसा नहीं दिख रहा है आप लोगों को, देखिए कप जैसा दिख रहा है कि नहीं, कप या प्लेट जैसी यह संरचना, तो वही बोला है यहाँ पे, यह कप या प्लेट जैसी संरचना होती है जिसमें रक्त नलिकाओं का गुच्छा होता है जिसे ग्लोमेरुलस कहते हैं। देखो रक्त, रक्त नलिकाओं का गुच्छा, ये जो आप लोगों को गुच्छा दिख रहा है ना, इसके अंदर रक्त
कोशिकाओं का गुच्छा होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलस बोलते हैं। क्या है, ग्लोमेरुलस बोलते हैं। बस ये हो गया आप लोगों का बोमेन संपुट। दूसरा डालोगे हेनले का चाप, हेनले का चाप ये वाला जो आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है, इसे बोलते हैं हेनले का चाप। इसमें लिखोगे कि यह जो है पतले नली का बना होता है, जिसकी आकृति जो है यू जैसी होती है। देखिए इसकी आकृति यू जैसी नहीं दिख रही है आपको, इसकी आकृति किस आकार की दिख रही है, यू जैसी इसकी आकृति आप लोगों को दिख रही होगी। तो वही बोला है कि यह पतले नली का बना होता है, जिसकी आकृति जो होता है यू जैसी होती है, और इसका निर्माण जो होता है वो अवरोही चाप और आरोही चाप के मिलने से होता है। तो वही चीज तो आरोही चाप और आरोही चाप, अवरोही चाप और आरोही चाप के मिलने से इसका निर्माण होता है। बस हो गया। इसके बाद अगली हेडिंग डालोगे संग्राहक नली, ठीक है। संग्राहक नली में लिखोगे कि संग्राहक नली दिखा देता हूँ, यह होता है, ये जो नली ऊपर की तरफ जा रही है ये तो संग्राहक नली है। लिखोगे कि यह एक विशेष प्रकार की नली होती है जहां सभी आरोप चाप आकार मिलते हैं। इसके बाद सभी संग्राहक नली मूत्र नली में चली जाती है। बस ये सभी नली जो है यहाँ पे मिलती हैं, जिसे संग्राहक नली, सामान्य संग्राहक नली बोलते हैं, और यहाँ कहाँ चले जाते हैं, मूत्र में चली जाती हैं। तो वही पोर्शन तो लिखा हूँ। तो ये आप लोगों का भाग था। अब इसका कार्य भी पूछा था हमके, ठीक है, कि कार्य बताइए। अब इसके कार्य देखेंगे कि विक्र, जो वृक्क है आप लोगों का विक्राणु जिसे नेफ्रॉन कहते हैं, उसका कार्य क्या होता है। तो अब विक्राणु के कार्य हेडिंग डालो और लिखो। देखो इसका कार्य क्या होता है, बहुत सिंपल है। पहला कि रुधिर रीनल धमनी में बहुत दाब पर बहता है, जिसे ग्लोमेरुलस की पतली दीवारों से रुधिर छनता रहता है। अब इसका मतलब क्या समझो, एक एक स्टेप समझो। कह रहा है कि रुधिर रीनल धमनी से बहुत दाब पर बहता है। ये देखो ये अभिवाही धमनी है, इसके बाहर देखोगे तो रीनल धमनी रहेगा। यहाँ से जब ब्लड यहाँ पे आता है तो अभिवाही धमनी बहुत पतली है, जब इसमें ब्लड जाता है पतली चीज में तो बहुत प्रेशर से जाता है, तो पतली नली फैल जाती है। जब इसमें जाती है तो ये पतली नली फैल जाती है। सभी नलिकाएं हैं, ठीक है। ये जो गुच्छा बना है ये भी छोटी छोटी नलिकाओं का गुच्छा है। जब इसमें रुधिर जाता है तो यह फैल जाता है, जब फैलता है रुधिर तो यह धीरे धीरे छनने लगता है। यहाँ से छनकर कहाँ चला जाता है, वोमेन संपुट में चला आता है ब्लड, ठीक है। तो वही चीज लिखा है कि रुधिर रीनल धमनी में बहुत दाब पर बहता है, जिसे ग्लोमेरुलस की पतली दीवारों से रुधिर क्या होता है, छनता है। इसके बाद लिखोगे दूसरा, रुधिर कोशिकाएं और प्रोटीन कोशिकाओं में ही रहती हैं। जो रुधिर होता है वो कोशिका में और प्रोटीन कोशिकाओं में ही रहती है, जबकि जल की अधिकांश मात्रा और घुले हुए खनिज बोमेन संपुट द्वारा छान लिए जाते हैं। देखो इसमें क्या होता है कि जो ब्लड होता है तो आधा बहुत ज़्यादा ब्लड जो होता है वो आप लोगों को कोशिकाओं में ही रहता है, लेकिन जल और जो अपशिष्ट पदार्थ हैं वो रुधिर से छनकर बोमेन संपुट से होते हुए कुंडलित नलिका में चले जाते हैं, ठीक है, वही कह रहा है। इसके बाद तीसरा लिखोगे, इस निस्यंदन में
जो ये लेने देने की प्रक्रिया से निस्यंदन बोलते हैं। इस निस्यंदन में वर्ज्य पदार्थ मतलब खराब पदार्थ जैसे यूरिया के साथ साथ लाभदायक पदार्थ जैसे ग्लूकोज आदि उपस्थित रहते हैं। इनके अतिरिक्त जल की अतिरिक्त मात्रा जो शरीर के लिए उपयोगी नहीं होती वह भी होती है। कह रहा है कि जैसे यहाँ से छनकर अपशिष्ट पदार्थ यूरिया जब नीचे चली जाती हैं तो कुछ मात्रा में जो हमारे शरीर के लिए लाभदायक होता है जैसे ग्लूकोज, तो ग्लूकोज भी चले आते हैं। मतलब ग्लूकोज के जो छोटे छोटे कण होते हैं वो भी छन के चले आते हैं इसी अपशिष्ट पदार्थ में ही, यूरिया में ही वो चले आते हैं जो हमारे शरीर के लिए लाभदायक होते हैं। इसके बाद है अगला, फिर क्या होता है कि जब यह निस्यंदन नलिका में आता है तो लाभदायक पदार्थ जैसे ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, जल का पुनः नलिका में उपस्थित कोशिकाओं द्वारा अवशोषण होता है। कह रहा है कि अब यही छन के जब यहाँ पे कुंडलित नलिका में आएगा तो फिर से निस्यंदन होगा और इसमें जो ग्लूकोज और अमीनो अम्ल जैसे लाभदायक चीज आ गया था उसका पुनः निस्यंदन होता है और उसको पुनः शरीर में दे दिया जाता है और शरीर से कुछ अवशिष्ट पदार्थ को फिर पुनः वापस ले लिया जाता है। ठीक है, तो यही कह रहा है। इसके बाद अगला पॉइंट लिखोगे, उन वर्ज्य पदार्थों का भी छनन इन कोशिकाओं द्वारा होता है जो शेष रह जाते हैं। मतलब जो कुछ वर्ज्य पदार्थ, खराब पदार्थ बच जाते हैं जो हमारे शरीर में चले जाते हैं, उनको भी वापस ले लिया जाता है। फिर कह रहा है कि अंत में फिर निस्यंदन में, अंत में जो निस्यंदन होता है उसमें केवल देखोगे तो यूरिया और अन्य वर्ज्य पदार्थ तथा जल ही रह जाता है, जिससे अब मूत्र का मूत्र कहा जाता है और ये संग्राहक में एकत्रित हो जाता है। मतलब लास्ट में फिर एक निस्यंदन होता है, उसमें क्या होता है कि सारे खराब पदार्थ एक साइड और सारे अच्छे पदार्थ एक साइड जो हमारे शरीर के लिए लाभदायक है, और सारे खराब पदार्थ जैसे यहाँ पे यूरिया सब एकत्रित हो जाते हैं अलग एकदम बिल्कुल, और फिर वो मूत्रवाहिनियों के होते हुए बाहर चले जाते हैं टॉयलेट के माध्यम से। तो यह था आप लोगों को पूरा एक एक स्टेप हमने बताया आप लोगों को, पूरा का पूरा क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे बच्चों, एक आप लोगों को टॉपिक छूटा नहीं होगा। चलिए तो क्लियर हो गया ना, अगला प्रश्न देखते हैं। देखो मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न, ये प्रश्न वाकई में बहुत इंपॉर्टेंट है कि मेंडल के नियमों की एक एक उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए कि मेंडल के नियम कितने थे। मेंडल ने तीन नियम दिया था, सबको मालूम है। एक आपका प्रथम नियम जिसे प्रभाविता का नियम भी कहते हैं, दूसरा आपका पृथक्करण का नियम था, और तीसरा उन्होंने स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम दिया था। तो यह प्रश्न वाकई में इंपॉर्टेंट हर साल एग्जाम में आता है कि मेंडल के नियमों की एक एक उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। देखो सबसे पहले हम लोग हेडिंग डालेंगे प्रथम नियम। प्रथम नियम को बोलते हैं प्रभाविता का नियम, चाहे इसे एकल लक्षण भी बोलते हैं। देखो प्रभाविता का नियम होता क्या है, कह रहा है कि जब विपरीत लक्षण वाले पौधे का क्रॉस कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी में केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलता है। कह रहा है कि जब विपरीत लक्षण वाले अगर पौधे हैं और उनका मैं क्रॉस कराऊंगा तो उसका एफ वन पीढ़ी में केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलता है। प्रभावी लक्षण मतलब क्या होता है, जो लक्षण दिखाई देता है, और अप्रभावी लक्षण मतलब जो लक्षण होते हुए भी दिखाई नहीं देता है। जैसे पैंट है, पैंट में जो आप लोगों का बाहर वाला भाग दिख रहा है वही दिखाई देगा, लेकिन पैंट के नीचे आपका काला वाला भाग जो होगा वो दिखाई नहीं देता है। मतलब जो लक्षण होते हुए भी दिखाई नहीं देता उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं, और जो बाहर से आप लोगों को दिखाई देता है उसे प्रभावी लक्षण कहते हैं। तो प्रथम नियम यही होता है कि जब विपरीत लक्षण वाले पौधे का क्रॉस कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी में केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलता है। एग्जाम्पल समझिए पूरा पूरा डिटेल में देखो, एक लंबा पौधा, तो लंबा पौधा हो गया तो उसका विपरीत हम लोग अगर लेंगे तो लंबा का क्या हो जाएगा, बौना पौधा, ठीक है। तो देखो जब विपरीत लक्षण वाले पौधे का हम क्या करा रहे हैं, क्रॉस करा रहे हैं, देखो क्रॉस का चिन्ह क्रॉस करा रहे हैं तो क्या देखने को मिल रहा है, देखो लंबा पौधा है कैपिटल टी टी, बौना पौधा है स्मॉल टी टी। जब भी लंबा पौधा का आ जाए वो हमेशा कैपिटल से होता है, अब बौना आ जाए हमेशा स्मॉल से होता है, याद रखिएगा। तो लंबा पौधा कैपिटल टी टी, बौना पौधा स्मॉल टी टी। अब देखो अगर टी टी जो है इसको भी खंडित करें तो यह टी और टी में बढ़ जाएगा, और इसको भी खंडित करें तो ये स्मॉल टी और स्मॉल टी में बढ़ जाएगा। अब देखो इस टी का हम लोग प्रक्रिया करा रहे हैं इससे, तो देखो कैपिटल टी का जब इससे कराएंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा। फिर इसी टी का जब इस वाले टी से प्रक्रिया कराएंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा। अब इस टी को उठाते हैं, इस टी को जब इस टी से कराएंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी, अब इसी टी को जब इस, इस स्मॉल टी से कराएंगे तो कैपिटल टी और स्मॉल टी आएगा, ठीक है। अब देखो ये प्रक्रिया यहाँ पे आ गया, तो इसे यहाँ से जो उत्पन्न हुआ वो आपका एफ वन पीढ़ी हुआ है, और एफ वन पीढ़ी में सभी संकर पौधे आते हैं। सभी कैसे आते हैं, संकर पौधे। संकर पौधे वो होता है जो एक कैपिटल और एक स्मॉल होता है, कैपिटल और एक स्मॉल होता है, उसको संकर पौधे कहते हैं, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दो चीज आपको देखने को मिलता है, एक फिनोटाइप एक जीनोटाइप। इसका एक फिनोटाइप निकलता है, एक जीनोटाइप। फिनोटाइप में ये होता है कि हम लोग अंदर जीन के अंदर जाकर देखते हैं कि किस प्रकार के यहाँ पे लंबे संकर पौधे होंगे, और जीनोटाइप मतलब होता है कि बाहर से देखकर हम बता पाए कि ये लंबे पौधे हैं, ठीक है। तो एक फिनोटाइप होता है, एक जीनोटाइप होता है। तो ये आप लोगों का पहला जो नियम था प्रभाविता का नियम, जिसे एकल लक्षण भी कहते हैं, पूरा हमने अच्छे तरीके से आप लोगों को बता दिया। तो पहला नियम तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसके बाद दूसरा नियम देखते हैं। देखो दूसरा नियम क्या है उसको आप लोग समझने का प्रयास कीजिए। दूसरा नियम होता है पृथक्करण का नियम, जिसे युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कहते हैं। देखो यह, यह होता है कि जब एफ वन पीढ़ी से, एफ वन पीढ़ी हम लोग अभी जस्ट निकाले हैं, तो ये करा कि जब एफ वन पीढ़ी से प्राप्त संतति को आपस में सौ परागण कराया जाए तो एफ टू पीढ़ी में तीन संबंधी एक के अनुपात में लक्षण देखने को मिलता है। देखो जब हम लोग यहाँ पे देखे हैं एफ वन पीढ़ी से हमको देखने को क्या मिला है, एक कैपिटल टी स्मॉल टी, यही तो मिला है। देखो capital T small T, capital T small T, capital T small T, capital T small T, ये आपका एफ वन पीढ़ी वाले पौधे हैं। वही करा एफ वन। अब देखिए पृथक्करण का नियम में क्या होता है कि जब एफ वन पीढ़ी से प्राप्त जो संतति जो कैपिटल टी स्मॉल टी आया है वो स्व परागण मतलब आपस में उसको परागण करा जाए तो एफ टू पीढ़ी निकलेगी, और एफ टू पीढ़ी में तीन संबंध एक के अनुपात में ही लक्षण देखने को मिलता है। देखिए जैसे capital T small T, capital T small T, तो ये आपका संकर लंबा है, ये भी संकर लंबा। अभी हमने कहा ना कि कैपिटल लगा एक स्मॉल लगा तो संकर लंबा कहलाता है, ठीक है। तो देखो ये भी संकर लंबा, ये भी संकर, अगर इसको भी खंडित करेंगे तो ये कैपिटल टी स्मॉल टी में, इसको भी करेंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी। अब इस कैपिटल टी का हम लोग दोनों में प्रक्रिया कराएंगे तो इसमें कराएंगे तो इस कैपिटल टी कैपिटल टी देखने को मिलेगा। अब इसका इससे कराएंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी को देखने को मिलेगा। अब स्मॉल टी को उठा लेंगे, इससे प्रक्रिया कराएंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी देखने को मिलेगा। अब इसका इससे प्रक्रिया कराएंगे तो स्मॉल टी स्मॉल टी देखने को मिलेगा। अभी हमने बताया कि दोनों कैपिटल लगा तो शुद्ध लंबा कहलाएगा, और एक इस एक कैपिटल एक स्मॉल लगा तो उसको संकर लंबा कहेंगे, और दोनों स्मॉल लेंगे तो शुद्ध बौना कहेंगे, याद रखिएगा। तो देखो एफ टू पीढ़ी जो मिली है तो उसमें लंबा और बौना का अगर अनुपात देखा जाए तो देखो तीन संबंध एक अनु, अनुपात में आ रहा है।
ठीक है, देखो लंबा एक, ये भी लंबा, तो ये दोनों हैं, एक दो तीन, तीन लंबा हो गए तो तीन संबंध एक बौना आ गया तो तीन संबंध एक के अनुपात में हो गया कि नहीं, बिल्कुल। अगर इसका फिनोटाइप निकालें, फिनोटाइप मतलब ये होता है कि अंदर जाकर देखें तो फिनोटाइप में देखो शुद्ध लंबा एक के अनुपात में, संकर लंबा दो है तो दो के अनुपात में, और शुद्ध बौना एक के अनुपात में। तो अगर फिनोटाइप अगर अंदर जाकर निकालेंगे तो एक संबंध दो संबंध एक के अनुपात में देखने को मिलेगा। अगर जीनोटाइप देखें तो यहाँ पे आपको तीन संबंध एक के अनुपात में देखने को मिलेगा। ठीक है, यह था आप लोगों का दूसरा नियम, पृथक्करण का नियम, जिसे युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कहते हैं, पूरा क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। अगर आगे अगर हम बात कर लेते हैं तृतीय नियम, जिसे हम स्वतंत्र अभियोजन का नियम भी कहते हैं, यह, यह दर्शाता है इसमें कि जब दो जोड़ी विपरीत लक्षण वाले पौधे के बीच संकरण करा जाए, जब दो जोड़ी विपरीत लक्षण वाले पौधे का बीच संकरण करा जाए तो उसे स्वतंत्रता अपव्यूहन का नियम कहते हैं। और इसमें लक्षण जो होता है नौ संबंध तीन संबंध तीन संबंध एक के अनुपात में देखने को मिलता है। जैसे एग्जाम्पल समझो, पूरा क्लियर हो जाएगा। जैसे यह देखो, यह आपका गोल व पीला दोनों प्रभावी शुद्ध है। ठीक है, तो देखो कैपिटल टी, अरे capital R capital R small Y small Y, R मतलब होता है यहाँ पे राउंड, राउंड मतलब गोल, वाई मतलब येलो, येलो मतलब पीला। तो गोल के लिए हमने यहाँ पे आर आर से कर दिया, पीले के लिए हमने वाई वाई कर दिया। जस्ट इसका अगर विपरीत लूँ तो गोले का झुर्रीदार ले ले रहा हूँ और पीला का हरा ले ले रहा हूँ। तो झुर्रीदार को हो जाएगा स्मॉल आर आर और हरा का हमने स्मॉल वाई वाई ले लिया। अब इन दोनों के बीच हम क्रॉस करा रहे हैं, इन दोनों के बीच जब क्रॉस कराएंगे तो आपको अनुपात नौ संबंध तीन संबंध तीन संबंध एक के अनुपात में देखने को मिलेगा। जैसे गोल व पीला बीच का अगर हम निकालें तो देखो ये क्या होगा, कैपिटल आर स्मॉल आर, एक हो जाएगा कैपिटल वाई स्मॉल वाई। देखो ये जो आपका नौ संबंध अनुपात में देखने को मिलेगा वो किनके बीच रहेगा, तो गोल व पीले दोनों प्रभावी रहेंगे नौ के अनुपात में। और तीन अनुपात जो रहेगा गोल व हरे, पहला गोल व हरे के अनुपात में होगा, गोल और हरे, लेकिन याद रखिएगा पहला प्रभावी होगा, दूसरा जो होगा अप्रभावी होगा। और झुर्रीदार व पीले अप्रभावी निकलेगा दूसरा, तीसरा की बात करूं जो तीन अनुपात में होता है, तो यहाँ पे जो होगा पीले जो होगा अप्रभावी होगा और दूसरा क्या होगा, प्रभावी होगा। इसी तरह यह जो अनुपात निकलेगा झुर्रीदार व हरे का निकलेगा, झुर्रीदार व हरे में दोनों क्या होंगे अप्रभावी, जो कि एक अनुपात में। तो देखो नौ संबंध तीन संबंध तीन संबंध एक अनुपात में निकल गया। बस इतना ही पॉइंट आप लोगों को याद करना है, पूरे के पूरे क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, I hope clear हो गया होगा आप लोगों को अच्छे तरीके से, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो अब अगला प्रश्न देखते हैं जो कि आप लोगों को याद करके जाना है। ठीक है, यह प्रश्न जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रश्न यह है मेरे प्यारे बच्चों कि पोषण क्या है, पोषण की आवश्यकता क्यों पड़ती है, पोषण के मुख्य प्रकारों का उल्लेख कीजिए। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं पोषण क्या होता है। तो देखिए, स्वस्थ और विकास के लिए आवश्यक भोजन प्रदान ग्रहण करने की प्रक्रिया को ही पोषण कहते हैं। हमें यह पोषण पोषक तत्वों से प्राप्त होता है। अरे हम जीवित हैं, हम अपने स्वास्थ्य के लिए, अपने विकास के लिए जो हम लोग भोजन प्राप्त करते हैं वही भोजन तो पोषण कहलाता है। और यह पोषण कहाँ से मिलता है? पोषक तत्वों से मिलता है।
सिंपल। अब लिखेंगे अगली हेडिंग आपकी रहेगी कि पोषण के प्रकार, कि पोषण के कितने प्रकार हैं। लिखोगे कि पोषण के दो भागों में बांटा जा सकता है, एक तो आपका स्वपोषी पोषण जिसे स्वपोषण भी कहा जाता है, और दूसरा एक होता है विषम पोषी पोषण जिसे परपोषण के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे यहाँ पे स्वपोषी पोषण, कि वह पोषण प्रक्रिया जिसके अंतर्गत जीव जो होता है अकार्बनिक पदार्थ कच्ची सामग्री से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ऐसे जीव स्वपोषी कहलाते हैं। वह पोषण की यह प्रक्रिया जो होगी स्वपोषी पोषण कहलाएगी। मतलब कह रहा है कि इस पोषण के अंतर्गत जो भी अ-, अकार्बनिक, जो भी जीव अकार्बनिक कच्ची सामग्री से अपना भोजन स्वयं बनाएंगे उसे हम बोलते हैं स्वपोषी। स्वपोषी मतलब यही होता है कि अपना भोजन स्वयं बनाए वो, ठीक है, जिसे बोलते हैं स्वपोषी। और स्वपोषी पोषण किसे कहते हैं? जो प्रक्रिया हम लोग अपना भोजन बना के बनाने की जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को हम बोलेंगे स्वपोषी पोषण। ठीक है, उस प्रक्रिया को। चलो अब दूसरा है विषमपोषी पोषण, जिसे हम लोग परपोषण के नाम से भी जानते हैं। तो देखो विषमपोषी जिसे परपोषण के नाम से जानते हैं वो क्या होता है कि वह पोषण प्रक्रिया जिसमें वे सभी जीव पुनर्निर्मित भोजन या दूसरे जीवों से बना बनाया भोजन ग्रहण करते हैं, विषमपोषी पोषण कहलाते हैं। ऐसे जीव विषमपोषी कहलाते हैं। मतलब कहने का मतलब कि इस पोषण की प्रक्रिया के अंदर यह आएगा कि कोई जीव अपना भोजन नहीं बनाएगा, मतलब किसी दूसरे जीव पर निर्भर रहेगा, उसके बने हुए भोजन को अपना ग्रहण करेगा। ठीक है, उसे हम बोलते हैं विषमपोषी पोषण या परपोषण। क्लियर हो गया। आगे अगर हम बात कर लेते हैं तो देखो यह जो होता है तीन प्रकार के माने जाते हैं। ठीक है, तो तीन प्रकार के माने जाते हैं, कौन कौन? तो देखो एक आता है प्राणी समभोजी पोषण, दूसरा आता है मृतोपजीवी पोषण और तीसरा आता है परजीवी पोषण। पहले हम लोग देखेंगे प्राणी समभोजी पोषण में। इसमें यह होता है, मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं ताकि दिखे आप लोगों को। प्राणी समभोजी पोषण में जैसे ठोस भोजन ग्रहण करने वाले जीव प्राणी समभोजी पोषण कहलाते हैं और यह भोजन का जो भक्षण करते हैं सभी जंतु प्राय इसी प्रकार के होते हैं। देखो हम लोग भी प्राणी समभोजी में ही आते हैं क्योंकि ठोस पदार्थ को हम लोग ग्रहण करते हैं। ठीक है, ठोस पदार्थ को हम लोग आसानी से ग्रहण कर सकते हैं और प्राणी समभोजी पोषण कहलाते हैं और ये भोजन भक्षण करते हैं चीजों की। ठीक है, चलिए आगे अगर हम बात करें मृतोपजीवी पोषण, ये क्या होता है कि ऐसे जीव जो अपना भोजन मृत जंतु या पौधे तथा उनके उत्सर्जित पदार्थों आदि से प्राप्त करते हैं उन्हें मृतोपजीवी पोषण कहलाते हैं। मतलब जो मरे हुए जंतु होते हैं उससे जो भोजन अपना प्राप्त करते हैं, जैसे जीवाणु कवक, जीवाणु कवक देखते हैं मरे हुए जीव जंतु में पाए जाते हैं, उसके अंदर जो बैक्टीरिया छोटे छोटे पाए जाते हैं वो, वो मरे हुए जो ऊतक है उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं, मरे हुए जंतुओं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, उन्हीं के अंदर रहते हैं वो जीवाणु कीटाणु, वो सब मृतोपजीवी पोषण के अंतर्गत आ जाएंगे। परजीवी पोषण की अगर हम बात करें, जो तीसरा जो कि लास्ट है, परजीवी पोषण ऐसे पो-, ऐसे जीव जो अपना भोजन दूसरे जीव के शरीर के बाहर अथवा भीतर रहकर प्रत्येक से उसके जीवित अवस्था में ही प्राप्त करते हैं। मतलब ये चीज है कि कुछ ऐसे होते हैं जीव जो आपको नुकसान बिना पहुंचाए, मतलब आपको जान और प्राण बिना लिए हुए वो आपके अंदर ही रहकर वो आपसे भोजन प्राप्त कर लेंगे। जैसे रुधिर चूसने वाला मच्छर, मच्छर हम लोगों का जान प्राण नहीं लेगा लेकिन हम लोगों के शरीर में ही टच रहकर अपना भोजन प्राप्त कर लेगा हम लोगों के ब्लड के माध्यम से। और पौधे के विभिन्न रोग भी ऐसे ही होते हैं। तो I hope clear हो गया होगा आप लोगों को। तो देखिए आज के वीडियो में हमने बायोलॉजी के सभी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों को बता दिए। इससे बाहर एक भी प्रश्न एग्जाम में जाने वाला नहीं है। हालांकि आप लोगों को इन प्रश्नों को याद करना है, अच्छे तरीके से लिखकर प्रैक्टिस करनी है।
और रिवाइज करके ही आप लोगों के एग्जाम में पहुंचना है। तो वीडियो कैसी लगी बताइए, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।